Hello everyone, this is DEEPAK BANDOD and I would like to welcome once again in today's session. आज का जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है the beggar. This is lesson number 10 from class 9th Moments book से। The beggar chapter के जो ऑथर है उसका नाम है एंटोन चेकोव। एंटोन चेकोव जो कि एक वेल नोन, एक फेमस शॉर्ट स्टोरी राइटर है रशियन के। He was born on 29 January 1860 and he was died on 15th July 1904. ये तो हो गया हमारा शॉर्ट डिस्क्रिप्शन अबाउट ऑथर के बारे में। Now come to the theme of the story. The essential goodness in human being can be awaken through love and understanding. That means यहाँ पे जो राइटर हैं वो बिलीव भी करते हैं और मानते भी हैं कि जो एसेंशियल गुडनेस होता है एक ह्यूमन बीइंग के अंदर उसको हम अवेकन कर सकते हैं, और वो तरीका होता है love and understanding. With the help of love and understanding we can awaken a human goodness in human being में। इस स्टोरी के कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं। इस स्टोरी में सबसे ज्यादा मेन प्रोटेगनिस्ट है वो है लस्काव। लेस्काव जो कि एक beggar होता है और पूरी स्टोरी इसी के अराउंड में रिवॉल्व होती है। That means जो लस्काव होता है वो कई सारे एक्सक्यूजेस बनाकर लोगों से भीख माँगता है। उसके पीछे कई सारी स्टोरी बताता है कि वो एक 8 साल से स्कूल टीचर था, वो कभी-कभी बोलता है कि वो एक स्टूडेंट भी था और भीख मांगने के लिए कई सारे ऐसे आइडियाज को वो यूज करता है। लेकिन ये किसी कॉन्स्पिरेसी के चलते वो एक विक्टिम बन जाता है। देखा जाए तो जो लस्काव होता है वो एक प्रकार का रशियन क्वेयर सिंगिंग के ग्रुप का एक मेंबर होता है, लेकिन ज्यादा ड्रंक करने की वजह से उसको वहाँ से उसको निकाल दिया जाता है। उसके बाद स्टोरी का जो सेकंड कैरेक्टर है वो है सरगाई। सरगाई जो कि एक एडवोकेट होता है, जिसे हम इन अदर वर्ड्स में सोलिसिटर या लॉयर भी कहते हैं। ये वही व्यक्ति है जिसने लस्काव को अपने घर में बुलाता है, उसको कई सारे डिफरेंट डिफरेंट ओके, टास्क को असाइनमेंट करता है जिससे कि वो व्यक्ति कंप्लीटली अपने आप में वो चेंज हो जाए। इस स्टोरी के जो थर्ड कैरेक्टर है वो है ओल्गा। ओल्गा ये जो एक कुक होती है सरगा के घर में, जो कि एक फीमेल ओके, मेड सर्वेंट होती है।
So this is the short description that I have explain about the beggar chapter के बारे में। Once again I would like to repeat the few important character के बारे में। लस्काव जो कि इस स्टोरी का मेन प्रोटेगनिस्ट होता है और पूरी स्टोरी इसी के अराउंड में रिवॉल्व होती है, जो कि एक beggar होता है और कई सारे एक्सक्यूजेस बनाकर, कई सारे झूठ बोलकर वो बेगिंग करता है। देखा जाए तो ही actually he was the member of Russian choir singing group में, लेकिन ज्यादा ड्रंक करने की वजह से उसको उस ग्रुप से निकाल दिया जाता है। सरगई जो कि एक एडवोकेट होता है और इसी व्यक्ति को कंप्लीटली चेंज करता है इसी के गाइडेंस में। Now come to the third one, Olga. Olga जो कि एक कुक होती है सरगई के घर में। सो स्टोरी कुछ इस प्रकार स्टार्ट होती है। ये कहानी शुरुआत होती है एक beggar से जिसका नाम था लस्काव। वो सड़क के किनारे भीख मांग रहा होता है कई सारे एक्सक्यूजेस बनाकर। वो बोलता है, kind sir, have pity, turn your attention to a poor hungry man. For three days I had nothing to eat. I haven't five okay kopecks for a lodging. I swear it before God. Generally आप लोगों ने देखा होगा कई सारे पब्लिक प्लेसेस में या कई सारे ऐसे चौराहे पे ऐसे लोग भीख मांगते हैं। उनका जो आइडियाज होता है वो कोई बहुत ज्यादा डिफरेंट होता है। वो यहाँ पे बोलते हैं, काइंड सर, मुझ जैसे गरीब या ओके हंग्री मैन पर दया कीजिए, मैं तीन दिन से कुछ नहीं खाया हूं, मैं जहां रहता हूं वहां पे भी पैसे देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। ये मैं कसम खा के आपके सामने बोलता हूं। ये था स्टेटमेंट एक beggar का जो सड़क के किनारे बैठकर भीख मांग रहा है कुछ यूनिक वे में। वो बोलता है कि साहब मुझ पे दया कीजिए, मैं तीन दिन से कुछ नहीं खाया हूं, मैं जहां रहता हूं मेरे पास उसका पैसा देने के लिए भी पैसा नहीं है। ये आपके सामने मैं कसम खा के कहता हूं। फिर आगे बोलता है कि लगभग आठ साल से मैं एक स्कूल टीचर था and I lost my place through a intriguers, I fell a victim of calumny. वो बोलता है कि लगभग मैं आठ साल से एक स्कूल टीचर था, एक कॉन्स्पिरेसी के चलते मैंने अपने जॉब को खो दिया और उसी का विक्टिम बन चुका था मैं। That means जहां पे मैं स्कूल टीचर था वहां के लोगों ने एक अगर फॉल्स स्टेटमेंट देकर वहां का मुझे जॉब से बाहर निकाल दिया गया। इस प्रकार बहाने बनाकर वो सड़क किनारे बेगिंग कर रहा है। And it is it is a year now since I had nothing to do. अपनी जॉब को गिव अप किए लगभग एक साल हो चुका है और मेरे पास ऐसा कोई भी काम नहीं है जिससे कि मैं अपनी लाइवलीहुड को या अपनी जिंदगी को आगे सर्वाइव कर सकूं।
The advocate Sergei look at the ragged okay, fawn color overcoat the suppliant of the dull drunkard eyes or the red spot of either cheeks or seems to him he had seen this man somewhere else before. तो यहाँ पे जो एडवोकेट था उसको बहुत ही क्लोज के साथ ऑब्जर्व करता है, तो देखता है कि ये जो लस्का है उसके बहुत ही फटे टूटे कपड़े पहना है, एक बहुत ही कलरफुल के एक कोट पहना है, और उस ड्रंकर्ड उस ड्रंकर्ड व्यक्ति की जो आँखें हैं बहुत ज्यादा नशीली हैं, जैसे मानो उसके पूरे चिक्स पे, उसकी पूरी बॉडी पे बहुत सारे स्पॉट्स हैं। और उस व्यक्ति को देखने पर ऐसा लगता है कि इस व्यक्ति को कहीं तो देखा हूँ, मैं कहाँ देखा हूँ ये मुझे याद नहीं आ रहा है। जब एडवोकेट ने उसको बहुत ही पास से उसको ऑब्जर्व किया तो देखता है कि ये व्यक्ति बहुत ही गरीब है, वो जो ड्रेस कोड वो पहना है बहुत ही फटे टूटे कपड़े पहना है। उस व्यक्ति को देखने पर ऐसा लगता है कि इस व्यक्ति को मैंने कहीं तो देखा है, लेकिन कहाँ देखा, कौन सी गली में देखा, कौन सी स्ट्रीट में देखा, ये मुझे याद नहीं आ रहा है। I have now had an offer to position in the province of Kaluga. The mendicant went on, but I haven't the money to go there. Help me, help me, sir. I am ashamed to ask you, but I am obliged by circumstances. तो ये व्यक्ति बोलता है कि मुझे अभी एक ऐसा ऑफर दिया गया है, एक कलुगा, कलुगा एक प्रोविंस है, एक, एक रीजन है जहां पे मेरी पोस्टिंग हुई है, लेकिन मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं वहां तक जा सकूं। मुझे माफ करना, मेरे पास कोई चारा नहीं है बेगिंग के सिवा। मुझे अपने आप में असेम हो रहा है कि मैं आपसे पैसे मांगकर वहां तक जाने की कोशिश कर रहा हूं। That means यहाँ पे देखा जाए तो ये बहुत ही एक यूनिक वे में भीख मांग रहा है। वो बोल रहा है कि मुझे एक ऑफर दी गई है, एक कलुगा प्रोविंस है वहां पे, लेकिन मेरे पास इतने भी पैसे नहीं कि मैं वहां तक जा सकूं। मुझे बहुत ज्यादा असेम हो रहा है कि मैं आपसे बेगिंग कर रहा हूं, लेकिन क्या करें सर, ये कुछ सर्कमस्टेंसेस है लाइफ के जिसकी वजह से मुझे इतना भुगतना पड़ पा रहा है। Sergei eyes fell on the man's overshoes, one which was like a high and other one low. And suddenly he remembered something. Look here. It seems to me I met you on the day before yesterday in Sarv okay, Savodoya Street. He said, but you have told me then that you were a student who had been expelled and not a village school. Do you remember? जब उस व्यक्ति को देखने पर ये सरगाई बोलता है, देखिए मेरी तरफ, मैंने कहीं तो आपको देखा है। तो देखने पर बहुत ही क्लोजली ऑब्जर्व करने के बाद उसको लगता है कि ये व्यक्ति वही है जो सवोदया स्ट्रीट पर मांग, भीख मांग रहा था।
उसको याद आता है कि ये व्यक्ति है जिसके एक शूज बहुत ही लो है, एक बहुत ज़्यादा हाई है। उस अपीयरेंस को देखने पर यहाँ पे पहचान जाता है कि ये वही व्यक्ति है जो कल परसों मुझसे बोल रहा थी कि वो एक स्टूडेंट था जिसको एक्सपेल किया गया, जिसको रेस्ट्रिक्ट किया गया किसी रीजन से, और आज ये बोल रहा है कि एक स्कूल टीचर है। That means यहाँ पे भीख मांगने के लिए वो कई सारे एक्सक्यूजेस बनाकर वो भीख मांग रहा है, और यहाँ पे सरगाई उसको पकड़ लेता है कि ये व्यक्ति अपने आप में झूठ बोलकर बेगिंग कर रहा है। जब उसको बातचीत करता है और सडनली उसकी जो नजर किससे पड़ती है, उसके शूज पर। जो शूज वो पहना था बहुत ज्यादा एक हाई और लो, आ, शूज पहने हुए थे, उसके अपीयरेंस को देखकर यहाँ पे जो एडवोकेट उसको पहचान जाता है कि ये व्यक्ति कल तो बोल रहा था कि वो स्टूडेंट था जिसको रेस्ट्रिक्ट किया गया, जिसको एक्सपेल किया गया स्कूल से, लेकिन आज वो बोल रहा है कि वो एक स्कूल टीचर है, और यहीं पे उसकी गलती पकड़ा जाती है। <clears throat> No, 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 that can't be, okay, murmur the beggar taken aback. I am a school teacher, okay, school master, okay, school teacher, and if you like, I can show you my paper. जब उसकी गलती पकड़ा जाती, पकड़ी जाती है तो बोलता है कि सर आप मुझे माफ करना, आप, मैं, आप जो समझ रहे हो वो नहीं हूं मैं, मैं एक स्कूल टीचर हूं। यदि आपको डाउट है, यदि आपको देखना है कि मैं स्कूल टीचर हूं या नहीं हूं, तो आप मेरे डॉक्यूमेंट, आप पेपर चेक कर सकते हैं, जिससे कि आप अपने आप में कंफर्म कर सकते हैं कि मैं अपने आप में एक स्कूल टीचर हूं। यदि जब, जब भी किसी व्यक्ति की गलती पकड़ी जाती है तो व्यक्ति अपने आप में थोड़ा सा हड़बड़ाता है, वो कई सारे ऐसे उसे बनाता है, सर आप जो आप समझ रहे हो वो मैं नहीं हूं, यदि आपको डाउट है तो आप मेरे, जो मेरे पास जो पेपर रखे हुए उसके आप चेक कर सकते हो। Have done with lying, you call yourself student and even told me you are have been expelled. तो यहाँ पे एडवोकेट बोलता है कि अपने आप में शर्म कीजिए, झूठ क्यों बोल रहे हो? जब आपसे मैं मिला था, आप उसने उस समय आपने बोला था कि आप स्टूडेंट हो जिसको एक्सपेल किया गया, आपको याद है? Sergei flies and turns the rag and creature with the expression of disgusting. जब यहाँ पे उसको रियलाइज होता है कि ये वही व्यक्ति है जो झूठ बोलकर पैसे मांग रहा है, तो उस चीज को देखकर अपने आप में वो थोड़ा सा असेम फील करता है, उससे थोड़ी सी घिन का स्वभाव करता है कि अभी तो झूठ बोलना बंद कीजिए, आपकी गलती पकड़ी गई है। तो जिस प्रकार जो आपने डिस्कसिंग होता है, जिससे आपने बहुत दूर दूरी बनाते हैं ना, जब व्यक्ति की गलती पकड़ी जाती है तो व्यक्ति अपने आप में थोड़े से डिस्टेंस बनाना शुरू कर देता है। This is dishonest my dear sir, he cried angrily. This is swindling, I shall spend the police for you, damn you. तो यहाँ पे जो सरगाई वो बोलता है कि अभी तो शर्म कीजिए, वो बहुत ज़्यादा गुस्से से उसको बोलता है, क्योंकि लोगों के पैसे को आप चीट करते हो, आपको शर्म नहीं आती। इतने ज़्यादा ओके हाई टेम्पर गुस्सा वो दिखा रहे हैं वो सरगाई। यदि आप पैसों के लोगों के पैसे चोरी करोगे या आप उसे चीट करोगे तो डेफिनेटली मैं पुलिस के हवाले आपको कर दूँगा। अब जैसे ही उसने पुलिस के हवाले का नाम उसने बोला कि आपको पुलिस के हवाले कर दूँगा, वो डर के मारे अपने आप में वो कन्फेस करता है कि सर आप सही बोल रहे हो, मैं जो आप जो सोच रहे हो वो सही है, लेकिन मेरे भी कुछ मजबूरी थी, मेरे भी कुछ ऐसे हालात थे कि वो अपने सर्कमस्टेंसेस की वजह से मुझे झूठ बोलना पड़ रहा है, जिससे कि मैं अपनी लाइवलीहुड को या अपने जीवन को मैं कंटिन्यू कर सकूँ। Sir, he said, laying his hand and on his heart, the fact is I was lying. जब उसकी गलती उसको लगता है कि मैं मेरी गलती पकड़ी गई है, तो अपने आप में वो बेग्ड करता है, अपने आप में वो प्लीज करता है, प्लीड प्लीडेड करता है, अपने आप में वो, वो माफी मांगना शुरू करता है। वो बोलता है कि सर मैं झूठ बोल रहा हूं, ना तो मैं स्टूडेंट हूं और ना ही मैं स्कूल टीचर हूं, और जितना भी जो, जो ड्रामा मैं आपके सामने क्रिएट किया वो एक झूठा फिक्शन है, एक इमेजिनरी मैंने क्रिएट किया जिससे कि बेगिंग कर सकूं। फिर वो अपने बारे में थोड़ा सा रिवील करता है कि मैं एक रशियन क्वायर का एक सिंगिंग ग्रुप का एक मेंबर था, लेकिन ज़्यादा ड्रंक करने की वजह से मुझे वहां से निकाल दिया गया और लगभग एक साल हो चुका है मेरे पास कोई भी टास्क या कोई भी काम नहीं है, इसीलिए मैंने झूठ का सहारा लेकर बेगिंग करना शुरू कर दिया है। यदि मैं सच बोल के भीख मांगूँगा तो मुझे कोई भी व्यक्ति भीख नहीं दे पाएगा, इसलिए मैंने झूठ का सहारा लेकर बेगिंग करना शुरू कर दिया था। Formerly I sang in Russian, okay, and sent away the drunkenness. वो फिर अपने बारे में बता रहा है कि मैं एक रशियन का एक फेमस सिंगिंग, अ, अ, मेंबर था, लेकिन ज़्यादा ड्रंक करने की लत की वजह से मुझे वहां से निकाल दिया गया और लगभग एक साल हो चुका है मुझे कोई भी टाम, काम या कोई भी टास्क मेरे पास नहीं है। यदि मैं सच्चे मन से या सच बोलकर भीख मांगूँगा तो जेन्युइनली मुझे कोई भी व्यक्ति बैग नहीं देगा, इसलिए मैंने झूठ का सहारा लेकर बेगिंग करना शुरू कर दिया। सर आप ही बता दीजिए मैं क्या काम करूँ, क्योंकि मुझे वही काम आता है, उसके सिवा मुझे कोई भी काम नहीं आता है। तो सरगाई बोलता है कि एक काम करो, आप काम करो, कोई सा भी काम करो, चाहे छोटा हो या कोई बड़ा हो, काम से अपने आप में कभी भी असेम ना करो। तो उसे बोलता है कि ये मुझे क्यों पूछ रहे हो कि क्या काम करूँ, आपको काम करना चाहिए जिसमें सेल्फ रिस्पेक्ट होनी चाहिए, चाहे काम छोटा हो या बड़ा हो, काम से कोई व्यक्ति का व्यक्ति तो व्यक्ति नहीं पहचानता है, उसके काम से पहचाना जाता है।
नाउ दोनों की बातचीत होने के पर थोड़ा सा यहाँ पे सरगाई बोलता है, मैं जो बोलूँगा आप काम करोगे? तो सरगाई ने उस व्यक्ति से कहता है, follow me, you have to follow me behind me so that I can show you a work. इतना बोलने के बाद जो लस्काओ था सरगाई के पीछे पीछे उसके शेल्टर तक, उसके घर तक वो आ जाता है। वो जैसे ही वो घर पहुँचता है तो अपनी मेड सर्वेंट थी उसको बोलता है, ओल्गा ये जो जेंटलमैन आया है उस व्यक्ति को घर के पीछे जो बैकयार्ड है वहाँ पे जो वुड चॉपिंग का जो काम पड़ा है उसको आप दिखा दो, जिससे कि वो वहाँ पे बैठकर कुछ ना कुछ काम कर सके। उसने जैसे ही वो घर पहुँचता, सबसे पहले उसकी जो घर में जो कुक थी उसको बुलाता है ओल्गा को और कहता है कि ओल्गा, ये व्यक्ति जो जेंटलमैन अपने पास आया है उसे घर के बैकयार्ड में ले जाओ और वहाँ पे उसको काम दिखा दो, ओके वुड चॉपिंग का। The screw, okay, the scarecrow of the beggar shrugged his shoulder if his perplexity and okay, irresolute after the cook. That means यहाँ पे जो लस्काओ था उसके पास इतना ज़्यादा एनर्जी थी नहीं कि वो किसी भी काम को प्योर माइंड से कर सके। वो ऊपरी माइंड से इसकी बातों को अबॉय करते हुए, उसकी आज्ञाओं को मानते हुए उसके पीछे पीछे आ जाता है। और जैसा ही बोलता है कि उसको अपने घर के पीछे जो बैकयार्ड है जहाँ पे वुड चॉपिंग का काम किया जाता है वहाँ पे उसको दिखा दो, that means वो ऊपरी मन से उसके पीछे पीछे फॉलो करता है उस कुक के। It was obvious from his guilt and from the is not considered and go and chop the wood because he is hungry and wanted work. ऐसा नहीं था कि वो इतना ज़्यादा क्या इतना ज़्यादा लेजी हो चुका था, इतनी ज़्यादा वीक हो चुका था because of drunkenness की वजह से। उसके पास इतनी स्ट्रेंथ नहीं थी कि वो किसी भी काम को वो कंटिन्यू कर सके, लेकिन नेम सेक के लिए उसकी बातों को ओबे करते हुए उसके पीछे पीछे वो चले जाता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा भूखा था और वो चाहता था कुछ ना कुछ काम को करने के लिए। और अपने आप में, अपने आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस की वजह से या सेल्फ प्राइड की वजह से उसके काम को उसको एक्सेप्ट करता है, उसके पीछे पीछे वो चले जाता है, ताकि जो स्टिग्मा उसके ऊपर ना लगे, कोई लोग उसके ऊपर बदनामी ना करें। इसीलिए उस डॉक्टर और उस एडवोकेट की बातों को मानते हुए उसके पीछे पीछे उसे घर तक उसे ना रूट चॉपिंग के काम करने के लिए वो रेडी हो जाता है because of pride and self assignment. It was obvious that, okay, that his strength had been undermined by the vodka and he was unhealthy and not feel the slightest indication of for toil. That means जो व्यक्ति था इतना ज़्यादा अल्कोहलिज्म था कि इतनी अपने आप में ज़्यादा ड्रंकनेस की वजह से इतनी ज़्यादा उसके पास स्ट्रेंथ थी कि वो किसी भी हार्ड लेबर को या हार्ड होकर टास्क को कंटिन्यू कर सके।
क्योंकि उस अपने आप में वो इतना ज़्यादा डिटरमाइंड व्यक्ति नहीं था। Sergei hurried into the dining room. From he okay from its window one okay could see the wood shed and everything that one in the yard. इतना बोलने के बाद उसने ये काम को हैंड ओवर कर दिया वहां की जो कुक थी ओल्गा को। पूरा काम समझाने के बाद उसको यहाँ से समझा के चले जाता अपने डाइनिंग रूम में, और वहां से डाइनिंग रूम से वो बैठकर उस विंडो फ्रेम से वो उस ओके वुड गार्डन की जो वुड जो अपना वुड चॉपिंग का काम है वो सभी चीजों को वो देख रहा है। वो देख रहा है कि दोनों ही जो लस्काव और ओल्गा दोनों बातचीत कर रहे हैं, लेकिन वो क्या बातचीत कर रहे हैं उनकी बातों को वो क्लियरली सुन नहीं पा रहा था। <clears throat> That means ऐसा लग रहा था कि ओल्गा लस्काव को भला बुरा कह रही है, क्योंकि वो उस चीज को बेर नहीं कर पाती कि एक ड्रंकर्ड व्यक्ति उसके सामने उसको काम का सीख रहा है। The back and the door in there okay rock. <clears throat> Standing on the window, Sergei saw the cook and the beggar come into the okay, yard, but the back door there make there across the okay, dirty snow and they said. Olga glanced okay, wrathfully and companion assured in the side uh, with the elbow. That means यहाँ पे जो ओल्गा थोड़ी सी एंग्री वुमन है, ज्यादा ज्यादा उसके साथ ज्यादा ओके कनेक्टिविटी और कंपनी से बातचीत नहीं कर पाती, क्योंकि हो सकता है थोड़ा सा उसको नहीं क्या इन्वेस्ट होता थोड़ा सा कि मुझे कौन सा काम मुझे हैंड ओवर कर दिया। Now come to the head. Next he saw the pursue teacher on the log and become the lost in the thought with his red cheeks and resting the feet. आप देखा जाए तो वो लकड़ी के टीले पर, ये लकड़ी के लोग पर बैठकर आराम से अपने आप को वो सोच रहा है कि वो क्या किया जाए। That means उसके पास इतनी स्ट्रेंथ, इतनी ताकत नहीं कि वो किसी भी काम को वो कंटिन्यू कर सके। तो अपने आप में अपने ओके अपने चिक्स को ओके ज्वाइन करते वो वहां पे उस टीले पे बैठा हुआ है। The woman flung down the excess with okay at his feet, spat angrily and juggling and the expression of her lips began to scold. That means ये जो एडवोकेट था अपने डाइनिंग रूम की जो विंडो से उन सभी लोगों, दोनों लोगों को वो बातचीत करते हुए दिखाई दे रहा है। That means यहाँ पे जो ओल्गा है लस्का ऊपर अपने भला बुरा कह रही है, उसको चिल्ला रही है, उसको डांट रही है कि आप बहुत ज्यादा क्या, क्या लेजी हो, आपका कुछ नहीं होने वाला है, ओके मुझे ऐसा काम दे दिया है। वो भला बुरा ओके रहकर को सुना रही है। That means ऐसा लग रहा था कि इनकी बातों को लग रहा था कि वो उसको चिल्ला रही है। Sergei anger had been vanished and now began to feel a little sorry and ashamed for himself, having set up a spoiled, drunkard and perhaps sick man to work manual labor in the cold. लेकिन जब दोनों की दोनों को देखती है तो वो अपने आप में थोड़ा सा वो थोड़ा सा सोचता है कि मैंने कहा एक ऐसे व्यक्ति को काम पे भिड़ा दिया जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा गरीब है, वो कई सारे भूखा प्यासा है, ऐसे व्यक्ति के पास इतनी स्ट्रेंथ नहीं हो कि किसी भी काम को वो कंटिन्यू कर सके। तो इन सभी चीज़ों के बारे में सोचता है और फाइनली उस चीज़ के बारे में अपने आप में वो असर करता है कि मुझे ऐसा काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा वीक हो चुका है, उसके पास इतनी ताकत नहीं कि वो किसी भी मैनुअल हार्ड लेबर को वो कंटिन्यू कर सके। उस चीज़ को देखकर यहाँ पे जो सरगा थोड़ा सा अपने आप में थोड़ा सा उसका जो एंगर था, उसका जो गुस्सा था, थोड़ा यहाँ पे मेल्टेड हो जाता है। <clears throat> On the first of the now that after half an hour Olga came and announced that the wood had been chopped. लगभग आधे घंटे के बाद उनके घर में जो कुक थी वो आती है, वो बोलती है कि साहब जो आपने लकड़ी चॉप करने का जो काम दिया था हमने उसको कर दिया। ये अनाउंस करती है उस एडवोकेट के पास में आकर। तो यहाँ पे जो एडवोकेट कहते हैं अच्छा ठीक है, उसको हाफ रूबल दे दो। कितना? हाफ रूबल। और उससे कहना यदि वो इंटरेस्टेड है आगे भी काम करने के लिए तो उसको कहना कि महीने की पहली तारीख को आकर वो यहाँ पे आकर लकड़ी का काम, चॉपिंग का काम, का काम वो कर सकता है यदि वो इंटरेस्टेड है। उससे कहना यदि वो काम करने में इंटरेस्टेड है तो महीने, ओके, महीने की पहली तारीख को आकर वो अपना काम कर सकता है लकड़ी काटने का, और कुछ हाफ रूबल देकर उसको वहां से जाने के लिए कहती है। On the first of the month the waif made his appearance and again earned the half ruble, although could barely stand on his legs. That means फिर भी उसके अंदर कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है। हर महीने की पहली तारीख को आकर वो कुछ वो लूट चॉपिंग का काम करता था और बेरली अपने पैरों पे वो खड़ा हो पाता था, और वह हर महीने की पहली तारीख आकर कुछ न कुछ वर्कर काम करके चले जाता था। और यदि काम नहीं होता था तो उसके लिए कहीं ना कहीं काम ढूंढकर वो रखते थे जिससे कि वो उस काम को वो कंटिन्यू कर सके। Now he would okay shovel snow and put okay wood shed in the order. Now beat the dust from the track and the mattress. जब उसके पास कोई काम नहीं होता था काम करने के लिए तो यहाँ पे जो नरेटर है वो कहीं ना कहीं कई सारे काम ढूंढ ढूंढ के उसके लिए लाता था, जैसे कि रास्ते में पड़ी हुई बर्फ को उठाकर एक, एक वे बनाना, यदि किसी ओके जो क्वीच ऑफ the जो बेड होते हैं मैस्टर्स होता है उसको ठोक कर उसमें धूल झाड़ कर उसमें से वापस लाना, ये ऐसे कई सारे काम उसको दिए था जिससे कि वो व्यक्ति अपने काम में उसका मन लगा रहे। वो बेरली बहुत ही कम अपने पैरों पे खड़ा होता था क्योंकि उसकी पूरी जो बॉडी थी कंप्लीटली बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी थी because of drunkenness की वजह से।
Every time he received from 20 or 40 kopecks and ones and even pair of old trouser were sent to out on him. तो जब भी वो काम करने के लिए आता था तो हमेशा कभी 20 या 40 कोपेक उसको मिलता था उस काम के बदले। तो यहाँ पे जो नरेटर है थोड़ा सा एक नोबल व्यक्ति है, उसके ऊपर थोड़ा सा कंपैशनेट भी है। तो उस व्यक्ति को देखकर उसके पास जो ट्राउजर था उसको डोनेट कर देता है, क्योंकि उस व्यक्ति बहुत ज़्यादा पुअर है, जिससे कि उस व्यक्ति को पहनकर अपने आप को थोड़ा सा प्रोटेक्ट कर सके। When Sergei moved into the another house, he hires okay him to help in the packing and hauling in the furniture. कुछ महीनों के बाद जो नरेटर है, जो सरगाई, वो अपने घर को शिफ्ट करता है एक अनदर स्ट्रीट में। तो उसने इस व्यक्ति को बुलाया जिससे कि उसके घर में जितने भी जो फर्नीचर हैं उन सभी चीज़ों को पैकिंग में या उनको शिफ्टिंग में उनकी हेल्प कर सके। जब वो व्यक्ति वापस आता है तो बहुत ही हार्डली के साथ बोल सकते हैं, बहुत ही हार्डली के साथ वो काम करता है, क्योंकि उसका कोई भी काम करने का मन नहीं था। हमेशा उसका जो चेहरा था बहुत ही सोबर था, उसका जो चेहरा था अपने आप में ग्लूमी था और हमेशा साइलेंट रहता था, क्योंकि उसको कोई भी समझ नहीं आ रहा था कि काम क्या करना था। He hardly touch and furniture went behind the wagons. तो बड़ी मुश्किल से जब उसका फर्नीचर जितना उसका जो हाउस शिफ्टिंग का काम हो रहा था तो बहुत ही मुश्किल से उसने किसी काम को टच किया होगा। वो गाड़ी के जिस गाड़ी के अंदर, जिस लोरी के अंदर वो बैठकर अपनी जो सामान को शिफ्ट कर रहे थे उसके पीछे पीछे वो जा रहा था। तो इन सभी चीजों को देखकर जितने भी जो लोग थे उसके ऊपर कमेंट पास कर रहे थे। कई सारे लोगों ने उसके ऊपर मजाक भी उड़ाया, कुछ लोगों ने उसके ऊपर कमेंट भी किया, क्योंकि देखा जाए तो उसमें बहुत ज्यादा आइडलनेस था और बहुत ज्यादा वो फीबल हाउस हो चुका था। और देखा जाए तो बहुत ही ओके टाटर ओके जो फैंसी ओवरकोट थे वो पहना हुआ था। उन सभी अपीयरेंस को देखकर यहाँ पे जितने भी लोग थे वो कमेंट पास कर रहे थे। जब फाइनली उसका पूरा काम हो जाता है तो फाइनली जो एडवोकेट उसका नाम पूछता है कि भाई आपका नाम क्या है, मुझे टाइम तो नहीं मिला आपका नाम पूछने के लिए। तो फाइनली उस व्यक्ति ने अपना नाम को नरेट करता है कि मेरा नाम लस्कॉव है। फिर वो बोलता है कि मैं आपसे बहुत खुश हूं क्योंकि मैंने आपको जो बोला था, मैंने आपको जो काम कहा था, मैंने आपने जो भी काम बोला था, आपने उस चीज को एक्सेप्ट किया और मेरे साथ काम करने के लिए आप रेडी हो गए। इसके लिए मैं बहुत ज्यादा हैप्पी हूं। ठीक है, ये लो कुछ रूबल्स, कुछ पैसे लो जिससे कि आप अपने काम को आगे कंटिन्यू करना।
और फाइनली यदि आपको मेरे काम से कोई ऑब्जेक्शन ना हो तो आपको एक काम पूछूँ, या एक काम करोगे? आपको लिखना आता है? यदि आपको लिखना आता है तो एक लेटर लिख के दे रहा हूँ मैं आपको, और ये लेटर है मेरे दोस्त का। जब आप उसके पास जाओगे तो डेफिनेटली वो कुछ ना कुछ काम आपको क्लीनलीनेस का या साफ सफाई का काम वो आपको दे देगा, यदि आप इंटरेस्टेड हो काम करने के लिए। यदि आप इंटरेस्टेड नहीं हो तो आपको मैं उसके पास नहीं भेजता हूँ। और फाइनली यहाँ पे सरगाय उसको एक न्यू वे, एक नया रास्ता दिखाता है जिससे कि वो उस काम को वो कंटिन्यू कर सके। तो फाइनली उसने उसका नाम पूछा। पूछने के बाद यदि वो इंटरेस्टेड है किसी भी काम को करने के लिए, चाहे कोई सा भी काम हो, तो उसको एक अपने, अपने दोस्त का एक लेटर, एक दोस्त के नाम पर एक लेटर लिख के देता है जिससे कि उसके पास जाकर वो कुछ ना कुछ काम ढूंढ सके। और फाइनली जब उसको वर्क मिल जाता है तो उस एड्रेस के बेसिस पे वो जाता है उसके दोस्त पे, और वहाँ पे जाके वो काम करना शुरू कर देता है। लगभग एक या दो साल बीतने के बाद जो आसपास के एरिया में उसमें कोई व्यक्ति दिखाई नहीं देता है, तो उसको लगता है कि हो सकता है कहीं पे चले गया होगा, या तो हो सकता है कि उसको काम पसंद आ गया, चले गया होगा। तो फाइनली लगभग दो साल के पास उस नेबरहुड में या उस स्ट्रीट में उसको नरेटर दिखाई नहीं देता है, तो फाइनली लगता है कि वो कहीं पे चले गया होगा या कहीं पे काम उसको मिल गया होगा। तो एक दिन दो साल के बाद एक शाम की ओके इवनिंग को जो नरेटर था वो एक थिएटर देखने के लिए वो गया हुआ था। तो देखता है कि अपने लिए एक विंडो टिकट खरीदा था थिएटर के लिए, उस गैलरी के लिए। तो देखता है कि वहाँ पे एक व्यक्ति खड़ा है जो बहुत ही शॉर्ट है और उसे जो कपड़े थे एक ओवरकोट पहना है, एक प्रकार का ब्रिम्बल नाम की एक टोपी, एक प्रकार की टोपी पहना है। उस चीज को देखने पर उसको लगता है कि ये वही व्यक्ति है जिस व्यक्ति को मैंने एक राइट ट्रैक पे लाया। जब उसकी हिम्मत नहीं होती तो उससे पूछता है, लस्काप आप हो? तो जब पहले अटेम्प्ट उसको मिलता है तो बहुत सारी बातें करता है, कैसे हो, क्या कर रहे हो आजकल, आप हैप्पी तो हो इस सब चीज़ों को। तो उसने बोला कि सर सब कुछ ठीक है, आप मेरे लिए ग्रैंड सन के सबके ग्रांड के ग्रैंड सन के लिए हो, ग्रैंड सन की तरह हो, आप मेरे लिए एक मसीहा मसीहा बनकर आए जिसने मुझे एक राइट ट्रैक पे बताया, कि राइट ट्रैक मुझे बताया रास्ता। यदि आप उस दिन में यदि आप मेरे पास नहीं आते तो आज भी मैं उसी जगह पे भीख मांग रहा होता, एक झूठी कहानी सुनाकर कि मैं स्कूल टीचर था, एक, एक टीचर था, एक स्टूडेंट था। उन सभी काम के लिए जिसने आपके आपने मुझे चेंज किया उसके लिए करके कंप्लीटली ग्रेटिट्यूड शो अप करता हूं मैं अपने bottom up from heart, my heart से। तो बोलता है आप अपने काम से ठीक तो हो? तो बोलता है साहब सब कुछ ठीक है मेरे लाइफ में, और जो आपने मुझे जो सपोर्ट किया एक राइट ट्रैक पे जाने के लिए, उन सभी के लिए मैं आपके लिए completely from the bottom of heart से मैं अपने अपने ग्रेटिट्यूड शो करता हूँ।
तो फाइनली उससे बोलता है कि मैं कंप्लीटली यदि चेंज हुआ हूं, मेरी लाइफ में इस पोजीशन तक पहुंचा हूं, तो पूरा की पूरा क्रेडिट आपको जाता ही है, लेकिन सबसे ज्यादा जाता है आपकी कुक का। तो इस चीज को सुनकर यहाँ पे जो व्यक्ति था थोड़ा सा सरप्राइज होता है कि एक्चुअली में मेरी कुक ने ऐसा क्या किया। तो पूरी नरेट, पूरी स्टोरी को नरेट करता है कि जब मैं आपके पास आता था काम करने के लिए, वहां पे एक सिंगल लकड़ी का टुकड़ा भी नहीं मैंने काटा नहीं, लेकिन आपके घर में जो कुक थी ओल्गा, उसने मुझे कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म किया, क्योंकि उस वुमन ने मुझे कंप्लीटली भला बुरा कहा। वो कभी-कभी घंटों भर मेरे लिए रोती थी अपोजिट में बैठकर, उसकी वजह से मैं आज कंप्लीटली यहां तक पहुंच चुका, क्योंकि उसने मुझे भला बुरा कहा है, मुझे डांटा भी है, मुझे चिल्लाया भी कि तुम धरती के बोझ हो, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता है, तुम्हें मर जाना चाहिए, तुम नास्ते को उतना भला बुरा कहती है, और कंप्लीटली उन्हीं की वजह से मैं आज इस पोस्ट पे पहुंचा हूं और मैं एक अच्छा सा नोटरी का काम करना शुरू कर दिया। ये सब की सब लस्काव बता रहा है कि मैं अभी एक इस, आ, लॉटरी का, के नोटरी का काम करना लग गया हूं और मुझे लगभग 35 रूबल्स मिलते हैं महीने के। सब कुछ चीज होने के बाद यहाँ पे नरेटर को लगता है कि मैंने किसी व्यक्ति को एक राइट ट्रैक पे, एक सपोर्ट पे जिसमें मैंने आपको यहाँ तक पहुंचा दिया।